My kitchen में आज बन रही है दही फुल्की चाट, जो हर किसी को पसंद होती ही है और इसे देखते ही सभी का मन करता है कि इसे खाया जाए। तो क्यों ना आज इसे हम घर में ही बनाएं। वीडियो को अगर आप लास्ट तक पूरा देखेंगे तो आप बिल्कुल परफेक्ट दही फुल्की चाट एक बार में ही घर में बना पाएंगे। जैसे मार्केट में मिलती है ठेले वालों के पास, वैसे ही आप घर में बना पाएंगे। तो वीडियो को कहीं भी स्किप मत कीजिए, वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो चलिए आज हम बनाने वाले हैं दही फुल्की चाट। तो चलिए फटाफट से शुरू करते हैं। Welcome back to my kitchen, मैं हूँ रामेश्वरी।
मैंने यहाँ एक कटोरी गेहूं का आटा लिया है, आप इसकी जगह मैदा का भी यूज़ कर सकते हैं। इसमें हम ऐड करेंगे एक चौथाई कटोरी सूजी। सूजी ऐड करने से गोलगप्पे एकदम क्रिस्पी बनते हैं। तो इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और इसके बाद इसे हमें गूँथना है, इसका एक डो तैयार करना है। तो पानी बहुत ही थोड़ा-थोड़ा ऐड करना है आपको, एकदम से पानी बिल्कुल भी नहीं बनाना है, क्योंकि हमें इसका एक टाइट आटा तैयार करना है। आटा अगर ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा तो गोलगप्पे अच्छे से नहीं बनेंगे। तो अब आप देख सकते हैं कि ये आटा कितना टाइट है। अब इसके बाद इसे हमें कम से कम 20 से 25 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रखना है। तो एक बूंद मैं इसमें ऑयल मिला ले रही हूँ, जिससे कि आटा कड़क नहीं होगा, उसमें पपड़ी नहीं जमेगी। और इसे थोड़ा सा इस तरीके से मिलाने के बाद इसे हम रख देंगे 20 से 25 मिनट के लिए। जब तक ये रेस्ट कर रहा है आटा, तब तक हम कुछ और तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर दो आलू को बॉईल करके ले लिया है। इसे हम पहले मैश कर लेंगे। तो हम यहाँ पर आलू का मसाला तैयार कर लेते हैं। जब तक अच्छे से आलू को मैश करने के बाद इसमें हम ऐड करेंगे रायता वाली बूंदी मैंने ली है, इसे मैंने पहले थोड़ा सा सोक कर लिया है। तो इसे अब हम इसमें ऐड कर देंगे। आप यहाँ पर इसकी जगह छोले या मटर भी ले सकते हैं। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे। अब इसमें थोड़ा सा नमक मिलाएंगे, ज़्यादा नमक इसमें नहीं मिलाना है। थोड़ी सी काश्मीरी लाल मिर्च है, जिससे कि इसमें अच्छा सा कलर आ जाएगा। बारीक कटा हरा धनिया मिलाकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो हमारा ये आलू वाला मसाला बनकर तैयार हो चुका है। तो अब हम यहाँ पर हरी वाली चटनी भी तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने फ्रेश हरा धनिया लिया है। तो दो मुट्ठी मैंने हरा धनिया ले लिया है, इसे मैंने अच्छे से धो लिया है। इसमें कुछ लहसुन की कलियाँ ऐड कर लेंगे, दो हरी मिर्च, थोड़ा सा इसमें नमक ऐड करेंगे और इसमें नींबू का रस ऐड करके इसे हम पीस लेंगे। तो देखिए हरी चटनी तैयार हो चुकी है। इसे अब हम एक बोल में निकाल देंगे।
तीखी तीखी टेस्टी सी हरी चटनी तैयार हो गई है। अब इसे हम साइड में रख देते हैं और यहाँ पर मैंने थोड़ा इमली फुला दिया था तो ये अच्छे से फूल चुकी है। इसे मैंने आधा घंटा पहले फुला दिया था। तो इसे अब हमें अच्छे से मैश कर लेना है, जिससे कि इमली का पल्प पूरा निकल जाएगा। तो अब इसे हमने निकाल लिया है, तो इसे हम छान लेंगे। तो इस इमली के पल्प को हम छान लेते हैं, तो जो भी रेशे होंगे इसके उसे हम अलग कर लेंगे इस तरीके से छानने के बाद। तो आप देख सकते हैं इसे मैंने अच्छे से छान लिया है। तो अब ये जो तैयार हो चुका है इमली का पानी, तो इसमें हम अब कुछ और चीज़ें मिला लेंगे। तो इसे हम चढ़ाएंगे अब गैस में एक कढ़ाई और थोड़ा सा तेल डाल के हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा। जैसे ही जीरा हो जाएगा तो हम इसमें इमली का पानी डाल देंगे। थोड़ा सा पानी इसमें हम और ऐड कर लेंगे। एक बार इसे चला देना है और इसमें अब हम ऐड करेंगे गुड़। तो जैसे ही थोड़ा सा बॉईल आने लगेगा पानी में तो इसमें हम गुड़ ऐड कर देंगे। तो यहाँ पर मैं एक कटोरी गुड़ ऐड कर रही हूँ। जिस कटोरी में मैंने आधा कटोरी इमली ली थी तो उसी कटोरी से मैंने एक कटोरी गुड़ लिया है। अब इसे हमें जब तक गुड़ अच्छे से नहीं पक जाता तब तक इसे पकाना है। तो अभी आप देख सकते हैं गुड़ यहाँ पर अच्छे से मेल्ट हो चुका है, लेकिन ये अभी और पकाना है हमें। तो अब देख सकते हैं आप इसकी कंसिस्टेंसी, गुड़ अब बहुत गाढ़ा हो चुका है। यहाँ पर अब हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। एक चम्मच सूखे अदरक का पाउडर, जीरा पाउडर, सौंफ का पाउडर, काला नमक, लाल मिर्च, नमक और यहाँ पर हम ऐड करेंगे चाट मसाला। अच्छे से मिक्स करके एक से दो मिनट तक और पकाना है। अब ये चटनी बहुत अच्छे से तैयार हो चुकी है। अब आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी। बस यहीं पर हमें गैस की फ्लेम ऑफ कर देनी है, क्योंकि ठंडा होने के बाद ये थोड़ा सा और गाढ़ा हो जाता है। तो बस अब देखिए ये खट्टी मीठी सी हमारी इमली की चटनी भी तैयार हो चुकी है।
दही फुल्की का सबसे मेन इंग्रेडिएंट है दही, इसे भी तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ मैंने दही में दो चम्मच शक्कर मिला दी है। इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है ताकि दही में शक्कर पूरी तरीके से अच्छे से घुल जाए। इसे एक बार अच्छे से मिलाने के बाद इसे पाँच मिनट के लिए रख देंगे तो फिर शक्कर अच्छे से मेल्ट हो जाएगी और दही तैयार हो जाएगा। तो अब इसे हम रख देते हैं।
यहाँ पर आटा को रखे हुए भी 20 से 25 मिनट हो चुके हैं। इसके बाद इसे हमें फिर से मथना होगा, गूंथना होगा आटा को, ताकि ये थोड़ा सा और अच्छा से गुथ जाए। तो इसे हमें हाथों की सहायता से इस तरीके से गूंथना है, हाथों को दबाते हुए इसे हमें मुलायम करना है थोड़ा सा। तो इसे अच्छे से आप थोड़ा सा इसे मल लीजिए इस तरीके से।
दो से तीन मिनट तक इसे अच्छे से हमें गूँथ लेना है। इसके बाद इसे हमें छोटे-छोटे बॉल्स तैयार करने हैं। तो अब इसके हम छोटे-छोटे से बॉल्स तैयार कर लेंगे। इसे हम कट कर लेंगे। अब ये अच्छे से मच चुका है तो इसे हम छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। तो छोटे-छोटे से पीस ही बनाने हैं इसके, ज़्यादा बड़े-बड़े बॉल्स नहीं बनाने हैं। तो इसे और अच्छे से आप इस तरीके से दबाते जाइए, हाथों से मलते जाइए, ताकि इसे बेलने में थोड़ी सी आसानी होगी, क्योंकि आटा बहुत सख्त रहता है तो फिर अच्छे से आपको बेलने में दिक्कत होती है। तो फिर यहाँ पर इस तरीके से आप इसके छोटे-छोटे से बॉल्स बना लीजिए। और फिर इसे हमें क्या करना है, इस तरीके से एक बर्तन में डालना है और एक से दो बूंद इसमें डालना है तेल और इसे इस तरीके से चला लेना है ताकि जो तेल है सारे बॉल्स में अच्छे से लिपट जाएगा। अब इसके बाद क्या करना है, हमें इसे बेलना है। तो बेलने के लिए पहले इसे हाथों के बीच में रखते हुए अच्छे से इसकी गोल लोई बना लेनी है और इसके बाद इसे हमें बेलना है। तो क्योंकि इसमें तेल पहले से ही लगा है तो इसे अब हमें तेल लगाने की और ज़रूरत नहीं होगी और इसे बस हम बेल लेंगे। तो इसे थोड़ा सा चपटा कर लेंगे पहले इस तरीके से और फिर जैसे हम पूड़ी बनाते हैं उसी तरीके से इसे हमें बेलना है, लेकिन इसे बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं करना है, सिर्फ इसे छोटा सा बनाना है, जैसे फुल्की होती है उसी शेप का बनाना है। इस तरीके से देखिए एक से दो बार बेलेंगे तो बस ये तैयार हो जाएगी। अब आप देख सकते हैं ये बन के तैयार हो चुकी है। तो इसे आपको बहुत मोटा नहीं बनाना है और बहुत पतला भी नहीं बनाना है। इसके बाद इसे हमें एक तरफ रख देना है और सबसे ज़रूरी टिप, इसके बाद इसे हमें ढककर 20 मिनट के लिए ज़रूर रखना है। 20 मिनट के बाद हम इसे फ्राई करेंगे। तो तेल चेक कर लेते हैं, थोड़ी सी हमने आटे की लोई डाली है तो एकदम ऊपर आ गई है, इतना गर्म तेल होना चाहिए। अब जो हमने बेल के रखा था तो जो नीचे वाला पार्ट है वो नीचे ही जाना चाहिए, ऊपर नहीं आना चाहिए तेल के। जब आप ऐसा करेंगे तो आपकी जो pani puri बनेगी एकदम गोलगप्पे जैसी, बिल्कुल फूली फूली गोलगप्पे आपके बनने वाले हैं। और ऐसा ही करेंगे तभी अच्छे से ये फूलेगी। अभी आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया सी ये pani puri फूल चुकी है। तो ऐसे ही हमें सारी पूरियों को तल लेना है। अब आप देख ही रहे हैं कि सारी पूरियाँ फूल रही है, कोई भी पचकी हुई नहीं बनेगी, क्योंकि जो ट्रिक हमने बताई है उसके कारण ये बहुत अच्छे से फूलेंगी और क्रिस्पी भी रहेगी। अगर आप इसे 20 से 25 मिनट तक नहीं रखेंगे तो ये पूरियाँ क्रिस्पी नहीं रहेगी, ये सॉफ्ट हो जाएगी। तो इसीलिए पूरियों को बेलने के बाद इन्हें कपड़े से ढककर 20 से 25 मिनट के लिए रख देना है। अब आप देख सकते हैं सारी पूरियाँ बनकर तैयार हो चुकी है।
तो गोलगप्पे तैयार हो चुके हैं। तो अब हम इन्हें सर्व करने के लिए तैयार कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम गोलगप्पे में इस तरीके से छेद कर लेंगे और इसमें हम भर देंगे आलू का मसाला और उसके बाद इसमें हम डालेंगे दही, हरी चटनी इमली की चटनी खट्टी मीठी सी। और इसके बाद इसमें हम डालेंगे बारीक सेव और थोड़ा सा प्याज डाल के अब ये तैयार है सर्व करने के लिए। तो बस ऐसे ही हम सारे गोलगप्पे तैयार कर लेंगे। और उसके बाद ऊपर से हम इसमें डालेंगे काला नमक, थोड़ा लाल मिर्च पाउडर, थोड़ा जीरा पाउडर और बस अब ये तैयार हो चुकी है। देखिए कितनी बढ़िया सी बनी है दही फुल्की और ये खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। तो आप कब बना रहे हैं ये दही फुल्की, हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिए और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। हम मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ। Till then bye bye, thanks for watching.